किसान साथियों, आज हम पहुँचे हैं अमरावती, अमरावती में हम आए हैं, एक किसान हैं, डॉक्टर रोहित नेरिवाल, डॉक्टर रोहित एक अनेस्थीशियन है, और इनका बहुत ही अच्छा एक होस्पिटल है, अपना मातोसरी होस्पिटल के नाम से, ये अमरावती में एक विलेज है, वलगाओं, वहाँ पर है, जो अमरावती से लगबग आठ से दस किलोमेटर दूर है, किसान साथियों, रात हम यहाँ पर रुकें, ये हमारा तीसरा पड़ाओ था, और मेरी बहुत इच्छा थी, कि मैं डॉक्ट साब के पास जाओं, उनका बगीचा देखूं, उनके सब संसादन देखूं, और आप लोगों को भी उससे परिचित कराओं। डांट साब का कुल 40 एकड का फार्म है, जिसमें से 15 एकड नीमू है, जो 25 एकड है, वो सीता फल है इनके पास में, और ये एक बहुती सुन्दर पार्म है, आप देखेंगे कि इसमें गाएं का भी एक गौँ साला है छोटी सी इनके पास में, जो गाएं का मूत्र और गोब है इसका पानी देने का वो भी ऑटोमेटिक है, जिसे अपने फोन से ही ये कंट्रोल करते हैं, घर बैठे बैठे कब इने पानी चलाना है, कब नहीं चलाना है, और ये ख्याती का एक बहुत अच्छा स्टार्टर है, जिसे आप भी एक सीम के द्वारा प्रियोग कर सकते हैं तो किसान साथियो, आएए बात करते हैं डॉक्ट साब से, नमस्कार, मैं डॉक्टर रुवित के निरिवाल, रहनारी रहनारा वलगाव, महराश्र, मेरे यहां पर 40 एकर का बगीचा है, 15 एकर का नीमू का बगीचा है, और बाकि 25 एकर है, सिताफल का बगीचा है, डॉक्ट यहां पर मैं यही क्रॉप लिया करता था, पर मेरे जैसे फारमर्स जो थोड़ा सा कब ध्यान दे पाते हैं, उनको सालाना मुनाफ़ा या जो भी सालाना खेती का खर्चा होता था वो पुराता नहीं था। उससे कुछ और परिशान होकर मजूरू की तकलीफ से होकर मैं एक नया कुछ सिस्टम डेवलप करना चाहता था जिससे की भई मेरा ही नहीं बाकि आगे वाले आने वाली जेनरेशन का भी इसमें उनको कुछ फाइदा हो तो उसी हिसाब से मैंने ये बागवानीश की शुरूआत की शुरूआत में तो मेरा आम का बगीचाल लगाने का प्लान था क्योंकि वलगाओं में एक जमाने में यहनी मेरे पैदा होने के पहले के भी कुछ बोलें तो वलगाओं की आम काफी प्रसिद्ध थे पूरे हिंदुस्तान में और वलगाओं का गावरानी आम करके यहां पर अलगी जाती होती थी और आम के यहां पर नहीं नहीं करीब करीब पचास हजार से जादा पेड़ पौदे थे अब काफी कड़ गए अब हाड़ली दस एक हजार बचे हैं तो जब उस वक्त आम लगा जा सकता था तो अभी भी वापिस होने की शक्यता थी तो उसी प्रयास में मैंने प्रयोजन से मैंने यह काम शुरू किया पर आम के मैंने तीन सो पौदे लगाए उसमें मैं कामियाद नहीं हो पाया और पर सीताफल और नीम्बू में मैं काफी अच्छे से काम कर रहा हूं पर उसमें भी काफी दिक्कत है आ रही है अपने जो यह नीम्बू और सीताफल करने की क्यों सोची यह दो बाद नीम्बू और सीताफल करने का सबसे बड़ा कारण यह है कि मेरे जमीन जो है खारे पानी में है जमीन भी खारे पानी की है और मिट्टी भी खारे इसकी है यह करी-करी 900 TDS के आसपास हो जाता है मेरा यहां पर हाडनेस तो पानी का कम से कम उपयोग में जो बैतरीन से बैतरीन हर्टिकल्चर क्रॉप में ले सकूँ उसमें मैं सेलेक्शन के हिसाब से दो ही क्रॉप ले पाया एक सीताफल और एक नीबू फिर भी नीबू में थोड़ा सा ज्यादा लगता है पानी पर वो हो जाता है जैसे मैंने देखा है यह जो बगीचे हैं दो इसमें दो वरैटी है आपके सीताफल की बाला नगर और इनयम के गोल्ड तो सर यह दोनों वरैटी आपने एक ही वरैटी क्यों नहीं करीजाओ और इनमें क्या आंतर लगा यह तो ट्रेडिशनल वरैटी है जो solid sturdy plants है उसके और दूसरा इनेम के गोल्ड ये कस्पटे साहब की एक नभी इजाद की हुई वराइटी है जिसके plant पौदे वगरे जो है काफी sturdy है इसका फल थोड़ा सा लेट आता है और काफी देर तक है निसंग करीब करीब इसका फल है तो आपको नवंबर से चालो होके डिसंबर तक मिलता है और वहीं पर बाला नगर का फल जो है आपको October November में मिलता है और एनेम के गोल्ड का size भी बड़ा है थोड़ा सा टेस्ट में भी फरक है टेस्ट में तो आप कैसा है कि हर एक का choice है किसी को ज्यादा बीठा चाहिए किसी को कम मिठा चाहिए वह इस आप स यह चीज है एनेम के गोल्ड में और size के हिसाब से काफी अच्छा होने के कारण प्रामायन में ज़्यादा भी क्रा है पहली चीज यह बताईए कि इसकी कितने साल बाद फ्रूटिंग सुरू हो जाती है दूसरी चीज यह बताईए कि इसे के लिए सही दूरी क्या है और तीसरी चीज यह बताईए कि जब यह फल देना सुरू करता है पहले साल में तो ओस्तन कितने किलो ग्राम परती एकड मतल सिताफल लगाने के लिए सबसे बहतरीन दूरी है करीब करीब 14 अबाय 8 की या 14 अबाय 10 की जिसमें करीब करीब अपने एकर भर में 300 पौधे के आसपास 300 से 340 पौधे के आसपास में आ जाते हैं और सिताफल का बाला नगर का पौधा अपने को करीब करीब 14 साल से वो सिताफल देना शुरू कर देता है करीब करीब 14 साल से अपन 5-6 फल से लेके 10 फल तक ले सकते हैं उसके पहले के जो सिताफल आते हैं उन्हें के तोड़ दिया जाता है और चौते साल से अपन दस फल तक ले सकते हैं और उसके बाद में वो बढ़ता रहता है जो साथवे आठवे साल तक अपन एक जाड़ से करीब करीब पचास फल तक लिया जा सकता है जो एक अच्छे साइज और अच्छे टेस्ट का फल अपने को मिलता है टार्गेटेड रहता है कि अपने हर जाड़ से जो बजेटरी कैलकुलेशन होते हैं सीता फल के प्रजट के उसमें तीस किलो फल अपने को मिलना चाहिए ताकि ओवराल जो रेट अगर मार्केट में जाके मिलें तो साइज भी अच्छा मिलता है अगर तीस किलो लेते हैं तो सारासरी उसका साइज चारसो ग्राम की आसपास एक सीता फल का मिल जाता है तो इसका मतलब यह लगभग तीन सो अगर पोधे हमारे ही हैma तो तीन सो पोधों से ओन आन अबरेज पचास फल हो गाए हमरे तो तीन Sो गुना पचास तो तो फंद्रा फ़ल मीलें हैं तो कितनी कोस्त आजाईगी सः आपके एक पौदे एक एकर में लगाते हैं, जो चटवे साल से अपने को ये कमर्शल वायबिलिटी पे आ जाता है, लगभग पचास फल अपने एक पौदे से मिलते हैं, जो कि अपने को करीब करीब 3500 केजी सीता फल अपने को मिलता है, और अगर वो 50 रुपर किलो से भी, अगर किसान क के लेवल पर 50 रुपर किलो से भी गया, तो अपने करीब करीब किसान को 1,75,000 से 1,80,000 रुपर तक का घर में आ सकता है, और अपना सारा सरी चार साल का सिताफल के बगीचे में का खर्चा जो लाक रुपर के आसपास में पकड़ता हूँ, वो होता है, तो पाच्वे बगीचा बढ़ता है, और आमदनी भी बढ़ती है, फ्रूट के साइज और क्वालिटी दोनों बढ़ती है, तो उसी हिसाब से उसमें उत्पादन भी अपना बढ़ता है, कोई इंटर क्रोपिंग भी लेते हैं आप इस बीच में पहले 5 साल, शुरुवात के 4 साल मैंने सिर क्रोपिंग हुई पहले 4 साल में, वो लगभग आपका खर्चा निकल चुका और जो छटे साल से हमारी सुरु हुई जो है, उसमें मोटे तोर पर डाट सामने जैसे 40 से 50 हजार बताया, आप इसे 80 हजार भी मान के चलो, तो एक लाग का नेट प्रोफिट आपको इससे हो सकत है, जबकि आप अच्छी देखबाल समय पर खाद परबंदन, समय पर पानी करें तो, और अगर किसी को एक लाग परती एक कड़, किसी चीज से आमदनी है, तो उसे मैं बहुत अच्छी आमदनी समझता हूँ, और एक बहुत अच्छा कारिया समझता हूँ, अच्छा, डाक होती है, जो बहुत खतरनाक होती है, एक तो उसके बारे में बताइए, और दूसरा किसानों को जो इसे लगाने की सोच रहे हैं, उन्हें इसे लगाने के लिए कौन सी वराइटी आप रिक्मेंट करेंगे, और क्या सावधानी उनको रखनी है, सिताफल का बगीचा लगानी पूरी प्रयोक्षाले में जाच करवाएं, जमीन की मिट्टी की जाच करवाएं, पानी की जाच करवाएं, उसमें क्या अच्छा है, क्या कम हैं, उसकी मालूमात करें, और उसके हिसाब से सिताफल को जो खाद लगता है, उतना ही दे, ज्यादा न दे, सिताफल को खाद और पानी दोनों की मात्रा जादा नहीं लगती दूसरा जमीन को समतल जरूर करें जमीन पर कहीं पर भी बारिश में या कोई भी सीजन में कहीं पर भी पानी का ठराव नहों ये सबसे पहले देखें जहां पर पानी का ठराव होगा वहां के सिताफल के जाड़ मर जाएंगे, वहाँ पर सिताफल का जाड़ कभी नहीं उगेगा, पानी का ड्रेनेज जो है आपको सबसे पहले ध्यान रखना है उस बगीचे में, जहां पर भी आप सिताफल का पेड़ लगाओगे, वहाँ पर सिताफल के कम से कम तीन फुट के घेरे में पानी बहुत कम लगता है, जहां पानी जमा हुआ वहाँ पर सिताफल का पेड़ खतम हुए, दूसरा सिताफल के regular conventional वराइटी जो है, traditional वराइटी जो है, बाला नगर की है, जो आप तयार पौधे भी लगा सकते हैं, या बीज से बीज के टेरेक लगा के भी तयार कर सकते हैं, पर बजार में जो सबसे ज़्यादा चलने वाली जो वराइटी हैं, बाला नगर और एनिम के गोल्ड, ये दो ही वराइटी हैं, जो अपने हिसाब से अपने को मार्केट का लोकल में क्या चलता है, उसको देखकर अपने पौड़े आप लगा सकते हैं, ये थे डाक्टर रो उसे भी लेकर गएते हैं, जो ताइवान पिंक है और ये सीता फल है, ये सब मेरे अनिल जी के हां से आते हैं, और अनिल जी का एक बहुत अच्छा सोख है, कि ये सब नरसरी में जाते हैं, घूमते हैं, और मेरी साथ वैग्यानिकों से मिलते हैं, अब की बार हमारा यही प् किसानों से भी मिलें और उन से बताएं, तो अगर आप अच्छे पोधे लेना चाहते हैं, तो आप जेहिन नरसरी से संपर्क कर सकते हैं, अनिल या दोजी से संपर्क कर सकते हैं, ये मैं उनकी ये नहीं कर रहा कि मैं कहरा हूँ, आप इनी से ले, कहीं से भी ले, पोधे 0000 एक बार फिर बता देता हूं 978443 0000 आप इन से संपर्क कर सकते हैं अगर चाहते हैं ये था हमारा सीता फल की बागवानी का जिस पर हमने आपको जानकारी दी और एक्चुल में दिखाया कि ये देखिये जो आपको हमने बीच बीच में दिखाया कि दो उत्रे के पोदे हैं इनके बालाजी और एनम के गोल्ड इन में से कोई भी वराइटी आप सेलेट कर सकते हैं और किसान साथियों मैं ये नहीं कहता अभी तक मैं उस किसान की तलास में हूँ जिसे पांच लाक परती एक कड़ परती वर्स कमाता हूँ वो किस चीज़ से कमाता है मैं अभी उसकी तलास में हूँ और ये तलास जारी है और जारी ही साइद रहेगी पर एक लाक तक का मुझे विश्वास है अमरूद की भागवानी करें आप निम्बू की करें या किसी की भी करें तक इतने तक हो सकती है इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ धन्यवाद नमस्कार जैहिंद जै भारत बंदे मातरा